Students, welcome to my YouTube channel online learning. आज हम इस वीडियो में छत्तीसगढ़ scholarship 2020 जो कि इस सत्र के सभी बच्चों के लिए है वो देखेंगे। प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेज में जिन्होंने एडमिशन लिया है वो सब के लिए है, S T, S C, O B C, चाहे वो इंजीनियरिंग के हो, मेडिकल के हो, नर्सिंग के, पॉलीटेक्निक के या आईटीआई के। तो चलिए हम नोटिफिकेशन देखते हैं। तो ये देखिए, कार्यालय आयुक्त आदिम जाति तथा अनुसूचित जाति विभाग इंद्रावती भवन से ये निकला निकाला गया है। ये वर्ष 2020-21 में अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति एवं अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए ऑनलाइन पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति कक्षा बारहवीं के उच्चतर के आवेदन हेतु विज्ञप्ति। छत्तीसगढ़ राज्य में संचालित समस्त शासकीय अशासकीय महाविद्यालयों, विश्वविद्यालय, engineering college, medical college, nursing college, polytechnic एवं आईटीआई आदि के प्राचार्य, संस्था प्रमुख, छात्रवृत्ति प्रभारी एवं उनमें अध्ययनरत अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति एवं अन्य पिछड़ा वर्ग के विद्यार्थी जो विभाग द्वारा संचालित पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति की पात्रता रखते हैं को सूचित किया जाता है कि शिक्षा सत्र 2020-21 हेतु ऑनलाइन पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति कक्षा बारहवीं में उच्चतर के आवेदन स्थगित के विवरण की कार्यवाही वेबसाइट पर ऑनलाइन की जा सक रही है, की जा रही है, जिसके अंतर्गत विद्यार्थियों के पंजीकृत एवं संस्था के प्रस्ताव स्थगित लॉक करने हेतु विभाग द्वारा वर्ष 2020-21 में निम्नानुसार तिथि निर्धारित की गई है। तो यहाँ आप देखेंगे विद्यार्थी द्वारा ऑनलाइन आवेदन नवीन या नवीनीकरण। तो यहाँ आप समझ सकते हैं जो स्टूडेंट्स पहले से कर रहे हैं उनका रिन्यूअल और इस साल के नए छात्रों के लिए दिनांक 15 अक्टूबर से लेके 30 नवंबर तक कर सकते हैं। ड्राफ्ट को प्रपोजल को लॉक करने का है 15 से 10 दिसंबर तक। सेंसेशन ऑर्डर लॉक करने हेतु दिनांक 15/10 से 20/12 तक। संस्था द्वारा के वाई सी जमा करना दिनांक 10 जनवरी 2021। निर्धारित तिथि के पश्चात शिक्षा सत्र 20-21 की पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति हेतु आवेदन स्थगित नहीं किए जाएंगे एवं ड्राफ्ट प्रपोजल लॉक अथवा सेंसेशन ऑर्डर लॉक करने का अवसर भी प्रदान नहीं किया जाएगा। उक्त स्थिति तथा कार्रवाई पूर्ण नहीं करने पर यदि संबंधित संस्था के विद्यार्थी छात्रवृत्ति से वंचित रह जाते हैं तो इसके लिए संस्था प्रमुख स्वयं जिम्मेदार होंगे। तो यहाँ पे अब आप लोग को क्या करना है, जो स्टूडेंट्स मुझसे बहुत दिनों से पूछ रहे थे मैम छत्तीसगढ़ scholarship scholarship, मैं उन्हें ये बताना चाहती हूँ ये scholarship आ चुकी है और 15 तारीख से भरना शुरू हो चुका है।
आज सत्रह तारीख है, अभी सिर्फ दो दिन ही हुए हैं, तीस तारीख तक फॉर्म आपको भरना है। बाकी ये सब प्रोसेस जो है ये संस्था द्वारा किया जाएगा, आपको सिर्फ फॉर्म भरना है। अब अब सवाल उठता है कि फॉर्म कहाँ से भरे, तो ये है website H T T P M P S C dot M P dot N I C dot in. ये प्रोसेस है, यहाँ पे मीन्स आपको जाके फॉर्म भरना है। ये वेबसाइट है, इस वेबसाइट पे जाके आपको फॉर्म भरना है। तो जो भी स्टूडेंट्स कॉलेज में एडमिशन ले चुके हैं वो भी भर सकते हैं, जो नहीं लिए वो भी भर सकते हैं। प्राइवेट कॉलेज के स्टूडेंट्स भी भर सकते हैं और गवर्नमेंट कॉलेज के भी भर सकते हैं। और यहाँ छत्तीसगढ़ के जितने भी कोर्स होते हैं सारे कोर्स के S T, S C, O B C students इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ जो स्टूडेंट्स मुझसे बार-बार पूछ रहे थे उनका ये डाउट क्लियर हुआ होगा। अब उन्हें वेबसाइट भी पता चल गई होगी। अगर आप चाहते हैं कि मैं पूरा प्रोसेस बताऊं कैसे आपको फॉर्म फिल करना है तो मुझे comment में ज़रूर बताइएगा, मैं ज़रूर बताऊंगी फॉर्म को कैसे भरना है अपने मोबाइल से पाँच मिनट में। तो स्टूडेंट्स फॉर्म भरना शुरू कर दीजिए। जिन्हें भी डाउट था अब ये समझ चुके होंगे कि वो अब फॉर्म भर सकते हैं scholarship का जो निकल चुका है। तो I hope इस वीडियो में मैंने जो भी कुछ बताया आप लोगों को समझ आया होगा और आप लोग के लिए helpful होगा। तो मेरी इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें आगे की वीडियो के अपडेट्स के लिए। Thank you so much for watching this video.